हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे एक पोम को जो है a legend of the Northland. Northland कहाँ है? नॉर्थलैंड है जो एरिया अर्थ के नॉर्थ पोल के पास है और लेजेंड का मतलब होता है एक बहुत ही पुरानी सी स्टोरी। तो अ लेजेंड ऑफ नॉर्थलैंड एक बैलेड फॉर्म में लिखी गई है, यानी कि एक स्टोरी को हमने पोम के फॉर्मेट में देखना है। तो इंटरेस्टिंग लग रहा है तो आइए पूरी वीडियो को देख लेते हैं और पढ़ते हैं सेंट पीटर और एक स्मॉल लेडी के बारे में, जो कहानी हमारे को बहुत ज्यादा सीख देने वाली है। Hello everyone, welcome to science and fun class 9th and 10th YouTube channel. मेरा नाम है रुबैना तलवार और आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक पोम को जो है a legend of the Northland. अब लेजेंड का मतलब क्या होता है? यहाँ पर लेजेंड का मतलब है एक हम कहें बहुत पुरानी स्टोरी, ठीक है, ऑफ द नॉर्थलैंड। अब नॉर्थलैंड क्या है? ये हमारा ये कह सकते हैं कि अर्थ का सबसे नॉर्थ पार्ट, नॉर्थ साइड का पार्ट, और यहाँ पर हम कहें कि नॉर्थ पोल के करीब, जैसे कि हम ये कहें कि कनाडा के पास, ठीक है, अलास्का के पास, तो this is the area that we से नॉर्थलैंड, ठीक है। तो चलिए अब इसको हम पढ़ते हैं। अब ये जो पोम है ये नरेट करती है एक लेजेंड को। लेजेंड मतलब एक हम ये कह सकते हैं ट्रेडिशनल स्टोरी को। एक ओल्ड लेडी है, वो बहुत ही ज्यादा नाराज है सेंट पीटर से, क्योंकि अपने ग्रीड से, मतलब उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है। क्यों आ जाता है नाराज? एंगर्ड मतलब बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है, ठीक है, क्योंकि Saint Peter because of her greed. अब क्योंकि उसका ग्रीड मतलब उसकी लालच थी, उसकी वजह से सेंट पीटर ने उन्हें कर्स कर दिया था। अब सेंट पीटर कौन है? सेंट पीटर है डिसाइपल ऑफ जीसस, ठीक है, तो he is the disciple of Jesus. अब क्या हो जाता है कहानी में, आगे देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से पोम स्टार्ट होती है। A ballad is a song narrating a story in short stanzas. Ballad are the parts of folk culture और popular culture and are passed on orally from one generation to next. मतलब कि a legend of the Northland एक ऐसी स्टोरी है जिसे हमने पोम के फॉर्म में लिखा है, मतलब कि एक पोम के फॉर्म में हमने एक स्टोरी को रिफ्लेक्ट किया, तो दैट इज कॉल्ड बैलेड, ठीक है। एक तरह का सॉन्ग हो गया, एक कहानी हो गई जो शॉर्ट स्टैंजास में बताई गई है, ठीक है। बैलेड एक पार्ट होता है फोक कल्चर का, मतलब कल्चर ऑफ स्टोरीज, ठीक है, या पॉपुलर कल्चर जो पास होते हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन ओरली, ठीक है। तो बैलेड इज अ सॉन्ग, एक तरह का सॉन्ग हो गया जो स्टोरी को नरेट कर रहा है, मतलब एक स्टोरी को हमने पोएटिक वे में स्टैंजा वाइज डिवाइड किया है और बताया है। A legend of the Northland is एक बैलेड, मतलब एक स्टोरी ही है, ठीक है। तो सबसे पहले थीम क्या है, ठीक है, Fobbe Carr is the poet of the poem.
और she is an American poet, वो एक अमेरिकन पोएट है। और जो पोम है a legend of the Northland एक फोक टेल है, मतलब लोक कथा है, that is pass from generation to another in the Northland. अब नॉर्थलैंड क्या है? It is a area near to the North Pole, जैसे कि हमने कहा ग्रीनलैंड, अलास्का, कनाडा, उसके पास, ठीक है। तो इट इज अ स्टोरी, ये एक स्टोरी है जो रिवॉल्व करती है सेंट पीटर के अराउंड और एक लिटिल वुमेन जिसकी हाइट छोटी सी है, और उसे सेंट पीटर जो है वो पनिश करते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सेल्फिशनेस, मतलब उसके अंदर बहुत ज़्यादा स्वार्थ छिपा है। A legend teaches us not to be greedy, ये हमें सिखाता है कि ग्रीडी नहीं बनना है, और that we should possess the quality of kindness and empathy, कि हमारे अंदर जो क्वालिटी है वो दयाल, दयालुता की आनी चाहिए और एम्पैथी मतलब हमदर्दी की भी आनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ से हमारी जो स्टोरी है बैलेड फॉर्म में वो स्टार्ट हो जाती है। देखिए, away away in the Northland where the hours of the days are few and the nights are so long in the winter that they cannot sleep them through. अब यहाँ से वो कहते हैं away away in the Northland मतलब near to the North Pole area where the hours of the days are few, मतलब hours of the days are few मतलब कि जहां पर जो दिन है, जो दिन है या मैं ये कहूँ डे टाइम है, ठीक है, डे टाइम है वो शॉर्ट ड्यूरेशन का है और जो नाइट है वो लॉन्ग ड्यूरेशन की है because of the sun position, ठीक है। जो नाइट है वो क्या है, लॉन्ग है, मतलब जहां पर रोशनी कम समय के लिए है और अंधेरा ज्यादा समय के लिए, और जो नाइट्स इतनी लंबी है कि आप पूरी रात सो नहीं सकते, मतलब of long duration that they can not sleep them through, मतलब कि इतने बड़ी बड़ी रातें हैं कि पूरी रात आप सो नहीं सकोगे। क्लियर हो गया यहाँ तक? ओके, आगे चलें। Where they harness the swift reindeer, मतलब रेनडियर क्या होता है, एक प्रकार का हिरन होता है जो हम ये कहें कि नॉर्थ, नॉर्थलैंड में पाया जाता है, ठीक है। स्विफ्ट मतलब होता है तीव्र, और हार्नेस क्या होती है, हार्नेस होता है घोड़े का श्रृंगार का सामान, यानी कि harness it is a kind of rope that is attached, ठीक है। स्विफ्ट मतलब कि बहुत ही ज्यादा शार्प, और reindeer it is a kind of animal only that is found in the Northland, तो टाइप ऑफ हिरन only you can say deer, ठीक है। टू the sledges, sledges क्या होता है, when it snows and the children look like the bear cubs in their funny furry clothes. तो यहाँ पर देखिए स्लेजेस क्या होता है, आप अभी क्रिसमस, अ, रिसेंटली पास हुआ, तो क्रिसमस पे जब आप देखते हो कि सांता जिस गाड़ी पे बैठा है, आगे जो एनिमल्स हैं that are reindeer, और उनको बांधा गया है रोप से, दैट इज हार्नेस। और स्लेज का क्या है, sledge, sledge is a kind of vehicle जो स्नो एरिया में चलता है, ठीक है। व्हेन इट स्नोज, जब, अ, बहुत ज्यादा बर्फ गिरती है, और जो वहां के बच्चे होते हैं वो बियर कब्स मतलब भालू के बच्चे लगते हैं, because in their funny furry cloth, क्योंकि बहुत ज्यादा ठंड होती है तो फरी फरी कपड़े पहनते हैं, वो मोटे मोटे कपड़े पहनते हैं, तो वो बियर के बच्चे लगते हैं।
They tell them a curious story. I don't believe this true, and yet you may learn a lesson if I tell you, if I tell the tale to you. तो वो कहते हैं कि they tell them a curious story, मतलब बहुत ही ज्यादा उत्सुक सी, जिज्ञासु हम ये कह सकते हैं, वो स्टोरी को अपने बच्चों को बताते हैं। और वो कहते हैं I don't believe this is true, means, um, the poet is saying कि मुझे यकीन नहीं है कि ये सच है या गा-, गलत है या सच है या it is like the fairy tale only, लेकिन शायद तुम उससे एक लेसन सीख सको, तो अगर मैं तुम्हें वो टेल यानी कि स्टोरी बताऊं तो ठीक है। Once when the God say, when once when the good Saint Peter lived in the world below and walked about it preaching just as he did in, you know, just as he did you know. यहाँ पर लिख रखा है once when the God saint good Saint Peter, one of the Christ, आ, हम ये कह सकते हैं डिसाइपल या ईश्वर दूत, ठीक है, lived in the world below, जब वो धरती पर रहते थे और वो घूमते थे, जैसे संतों का काम है बोलना और चलना, तो वैसे ही जैसे जो सेंट होते हैं वो जाते हैं चाहे भगवान का नाम लेते लेते, तो जब वो धरती पे थे और वो जब घूमते थे, मतलब घूमते थे मतलब वैंडर करते थे, वैंडरिंग, ठीक है, और प्रीचिंग, प्रीचिंग का मतलब क्या होता है, जब वो उपदेश देते थे, जस्ट एज ही डिड, जैसे कि आपको पता ही है, जैसे सेंट करते ही हैं। He came to the door of the cottage, एक, अ, क्या हुआ, वो वैंडर कर रहे थे, भगवान का नाम ले रहे थे, तो वो एक कॉटेज के पास पहुँचे, मतलब एक घर के पास, छोटा सा घर। In a travelling round the earth, जब वो दुनिया की सैर पर निकले थे, दुनिया को प्रीच करने के लिए, उपदेश देने के लिए निकले थे, वहाँ पर एक लिटिल वुमेन थी जो केक बना रही थी। लिटिल वुमेन मतलब कि वुमेन की हाइट को रेफर कर रखा है। Where a little woman was making cake, जहाँ पर एक लिटिल वुमेन केक बना रही थी। And baking them on the earth, और मतलब भट्टी पे, फर्नेस पर वो उसे बेक भी कर रही थी, ठीक है। उसके बाद and being faint with the fasting for the day was almost done, he asked her from her store of cake to give him a single one. अब यहाँ पर बोल रखा है कि उनका ना पूरा दिन फास्ट था, व्रत था, ठीक है, तो अब ना बहुत ज्यादा फेंटनेस आ रही थी सेंट पीटर में, मतलब उनको बेहोशी आ रही थी। तो उन्होंने क्या कहा कि अपने स्टोर में से, अपने ए, मतलब कि अपनी भट्टी में से, फर्नेस में जो आपका केक का स्टोर है उसमें से एक केक मुझे दे दो खाने के लिए, बिकॉज मुझे फेंटनेस हो रही है और साथ ही साथ क्या है, साथ ही साथ क्या है, मुझे भूख भी लग रही है। So she made a very little cake, तो उसने ना बहुत छोटा सा केक बनाया। But as it baking lay she looked at it and thought it seemed too large to give away. तो यहाँ पर क्या हुआ, उसने छोटा सा केक बनाया, मतलब कि छोटा सा डो बनाकर, आ, बेक करा, और जब उसने बेकिंग के लिए रखा तो आपको पता ही है बेकिंग में क्या होता है, हम यहाँ पर जनरली देखते हैं कि केक जो होता है वो फूलता है, और जैसे ही वो केक फूला तो वो ब-, उसका साइज जो था वो बड़ा हो गया, और उसे फिर लगा कि यार ये तो बहुत बड़ा है किसी को देने के लिए केक।
है ना। फिर क्या हुआ, therefore she needed another and still a smaller one, but it looked when she turned it over as large as the first had done. अब क्या हुआ, फिर उसने आटे को गूंदा, छोटा सा लोई बनाई, मतलब कि छोटा सा पेड़ा बनाया, ठीक है, पेड़े तो खाते ही होगी, छोटा सा पेड़ा बनाया और उससे भी ज्यादा छोटा, लेकिन फिर बेक करा तो वो फिर फूला, उसका साइज फिर बड़ा हो गया। फिर उसको लगा यार ये तो बहुत बड़ा है, सेकेंड टाइम हो गया। फिर आगे क्या होता है और देख लेते हैं। Then she took a tiny scrap of dough and rolled and rolled it flat, then she baked it thin as a wafer, but she couldn't part with that. अब क्या हुआ, उसने जो स्क्रैप मतलब जो आ, पहले तो पेड़े बना रही थी आटे के, फिर उसके बाद जो बचा होता है ना आटा, उसको उसने क्या करा, पेड़ा बनाया छोटा सा, और उसको ना rolled and rolled it flat, मतलब कि उसको एक तरह का रोटी की तरह, पापड़ की तरह वेल दिया, और उसके बाद फिर बेक करा तो वो एक तरह का वेफर, मतलब कि आप खाते हो ना पापड़, एक तरह का पापड़ ही बन गया, या हम ये कहें क्रंची टाइप ही बन गई। लेकिन उसको उसमें भी लालच आ रही थी, तो वो उस क्रंची को भी सेंट पीटर को नहीं दे पा रही थी। So for she said, my cake that seem too small when I eat of them myself, and yet are yet too large to give away, so she put them on the shelf. तो फिर उसने कहा कि जब मैं केक अपने लिए खाती हूँ, मतलब मैं खुद केक खाती हूँ, तो ये केक मुझे बहुत छोटे दिखते हैं, लेकिन जब मैं केक किसी को देती हूँ तो वो मुझे इतने बड़े लगते हैं, और उसने उस वैफर को ही शेल्फ पर रख दिया। Then Saint, uh, then good Saint Peter grew angry. फिर जो सेंट पीटर होता है उनको गुस्सा आ गया। For he was hungry and faint, क्योंकि वो भूखे भी थे और उनको बेहोशी हो रही थी और वो ये ड्रामे कर रही थी। And surely such a woman was enough to provoke a saint. और पक्की सी बात है, अगर आप ऐसी हरकतें करोगे तो कोई भी साधु संत होगा उसे गुस्सा तो आएगा ही, तो वो उसके गुस्से को और उकसा रही थी। मतलब ये हरकतें करके कोई भूखा है, कोई आपसे मांग रहा है और आप ऐसे नखरे करोगे तो उसको गुस्सा तो आएगा ही ना, उसको उकसाओगे कि हाँ वो तुम्हें कर्स करे, बदुआ ही देगा, ठीक है। And he said you are far too selfish to dwell in a human form, to have both food and shelter and fire to keep you warm. तो फिर सेंट पीटर कहते हैं कि तुम बहुत ज्यादा मतलबी हो, सेल्फिश हो, और तुम एक इंसान के फॉर्म में, एक इंसान के प्रकार में, ठीक है, बसने के लिए लायक नहीं, तुम इंसान बनने के लायक नहीं हो। इन शॉर्ट, जिसके पास खाना भी है, आसरा भी है, और इतनी ठंड में आग भी जल रही है ताकि तुम गर्म रहो, मतलब कि तुम्हें ठंड ना लगे, स्टिल तुम्हारे अंदर इतनी लालच है। Now you shall build as a bird do and shall get you your scanty food by boring and boring and boring all day is hard dry wood. तो उन्होंने यहाँ पर कर्स कर दिया, श्राप दे दिया। Now you shall build as a bird, मतलब तुम एक तरह की बर्ड बन जाओ, चिड़िया बन जाओ, वुडपेकर बन जाओ। अपने बर्ड को देखे ना, बहुत स्कैंटी, बहुत छोटा छोटा खाना मिलता है, बहुत कम कम खाना मिलता है, तो वो कहते हैं अब तुम्हारे को मैं श्राप देता हूं कि तुम एक चिड़िया वुडपेकर बन जाओ, जिसे बहुत छोटा छोटा क्या मिले, खाना मिले। और जैसे वुडपेकर अगर आप देखो वुड में टक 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 करके अपना छोटा सा घर बनाती है, तो वो यही कह रहे हैं कि तुम भी छिदाई करो, बोरिंग करो और फिर पूरा दिन तुम मेहनत करो, तब जाकर तुम्हारे को छोटा सा घर मिले। All days hard dry wood, और पूरा दिन तुम्हारा मुश्किलों से भरा रहे क्योंकि ड्राई वुड है तो उसमें छिदाई करने के लिए, उसमें एक होल करने के लिए भी यू नीड मच पावर। तो उन्होंने ये कह दिया, ठीक है। Then up she went through the chimney, जैसे उन्होंने श्राप दिया तो जो वो लिटिल वुमेन थी घर में जो, जो फर्नेस थी जिसमें केक बेक हो रहा था उसी की चिमनी से बाहर गई और कुछ वर्ड उसने नहीं बोला, उड़ के बाहर गई। And out of the top she flew as a woodpecker. तो क्या हुआ कि जैसे ही श्राप दिया तो उनके घर में जो चिमनी जिसपे केक बेक हो रहे थे तो वो उसने कुछ नहीं कहा, वो उड़ी और बाहर निकली और एक वुड पेकर की तरह वो बन गई। For she change to a bird, और जैसे उन्होंने बोला था वो एक बर्ड बन गई। She had the scarlet cap on her head and was left the same. मतलब उनके जो कैप थी वो रेड कलर की वो रही, बाकी uh, वो एक बर्ड की तरह चेंज हो गई। And that was left the same but all the rest of her clothes were burned. लेकिन सारे के सारे जो उसके कपड़े थे वो जल गए थे, जैसे कि ब्लैक कलर के हो गए थे कोल में, as coal in the flame, ठीक है। शी हैड द स्कारलेट मतलब लाल cap on her head and that was left the same, जो सेम रह गई थी, बाकी पूरे जो कपड़े थे वो जल गए थे, ठीक है, काले हो गए थे जैसे फ्लेम में कोयला हो जाता है, और वो चेंज हो गई थी वुडपेकर की ओर, ठीक है। And every country school boy has seen her in the word wood, मतलब कि जहाँ जो भी वहां के बच्चे होते थे वो देखते थे उसे कि कैसे she was transformed from a lady to the bird and was sitting on the stem of the tree. When she lives in the tree till is a very day, मतलब वो अभी भी वहीं रहती है, boring and boring for food, और अभी भी वो होल बनाती है, जस्ट छोटे छोटे स्कैंटी फूड के लिए वो भटकती है। तो इसी के साथ हमारी जो a legend of Northland story है वो जो बैलेड फॉर्म में पोम लिखी थी वो फिनिश हो गई है। अभी हम पहले एनसीईआरटी क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, दीज आर इंपॉर्टेंट क्योंकि मैं हमेशा हर पोम में करा रही हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन है विच कंट्री और country do you think the Northland refer. पहली बात तो कहाँ रेफर करते हैं, ठीक है, तो हम ये कहेंगे it is a country in the north where the days are short, जहां पर डेज बहुत शॉर्ट होते हैं और जो रातें होती हैं वो बहुत लंबी होती हैं। Second, what did Saint Peter ask ask for the old lady for, मतलब सेंट पीटर ने क्या डिमांड करी थी ओल्ड लेडी से, ठीक है। What was the lady reaction, lady का क्या रिएक्शन था। तो हम बोलेंगे कि जो सेंट पीटर है वो बहुत ज्यादा भूखे थे एंड अबाउट टू फेंट, और अभी ये कह सकते हैं कि वो फेंट होने लगे थे, और उन्होंने एक एल्डरली लेडी से मांगा था पीस ऑफ केक को। द लेडी बहुत ज्यादा ग्रीडी थी, बहुत ज्यादा लालची थी और वो केक का साइज रिड्यूस करी जा रही थी, और फाइनली उन्होंने रिफ्यूज कर दिया to give a piece of him because she was too greedy, क्योंकि वो बहुत ज्यादा ग्रीडी थी।
Third, how did he punish her? तो कैसे सेंट पीटर ने उन्हें पनिश कर दिया? उन्होंने उसे श्राप दे दिया, कर्स कर दिया उसकी सेल्फिशनेस की वजह से, ग्रीड की तरह वजह से, and made her a woodpecker, और उन्होंने एक वुडपेकर उसे बना दिया। Question four, how does the woodpecker get her food? Woodpecker को कैसे उसका खाना मिला? ठीक है, the woodpecker bores the hard and dry wood to get it food, और ऐसे उसको खाना मिला। ठीक है, तो question number five, do you think that a old lady would have been so ungenerous if she had known who Saint Peter really was? क्या आपको लगता है कि जो ओल्ड लेडी है शायद उसका जो बिहेवियर होता, जनरोसिटी जो उसने दिखाई बहुत ही वाहियात, वो चेंज्ड होती? What would she had done then? तो वो क्या करती? ठीक है, no she would not have done this. On the contrary she would have given him a large piece of cake to make him happy with the greed to get a good return. Clear हो गया यहाँ तक? चलिए जी, अब sixth question, is is this is a true story? क्या ये सच्ची घट कहानी है? Which part of the poem do you feel is the most important? और कौन सा पार्ट ऐसा है जो आपको लगता है कि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? तो मैं ये कह सकती हूँ कि ये सच्ची तो नहीं होगी, तो इमेजिनेटिव होगी और it is a legend. The third stanza of the poem हम ये कह सकते हैं इंपॉर्टेंट रहा। What is a legend? Why is this poem called a legend? तो इसे क्यों बोला जाता है? ठीक है, a legend is a story form of the ancient times about the people and the event. जो टाइटल है इस पोम का ये बताता है that it is a legend. ठीक है, the poet himself says that I don't believe it is true. तो पोएट ने खुद भी कहा था कि यार मैं तो यकीन नहीं करता कि ये सच्ची होगी। एट्थ आता है write a story of a legend of the Northland in about ten sentences. तो आपको एक तरह का समरी बतानी है टेन सेंटेंसेस में, इंपॉर्टेंट अगर आपको डाउट आए तो। ठीक है, the poem tell the story of a old lady, एक ओल्ड लेडी के बारे में। सेंट पीटर जो हैं वो बहुत ज़्यादा वीक होते हैं as a result of fasting और ट्रैवल, और वो उससे मांगते हैं क्या? खाना। तो जो ग्रीड होता है वो उसे रोक देता है, उसे आ, किसे? लेडी को रोक देता है कि भाई for giving him anything. So he grows enraged and transform her into a woodpecker who eats hard dry wood, जो खाती है हार्ड ड्राई ड्राई वुड, और वो भी काट काट के काट काट के वुडपेकर वुड को काटती है, खाने की कोशिश करती है और फिर जाकर छोटा सा घर बनाती है। ठीक है, तो सेकंड का है let us look the words at the end of the second and the fourth line, snows, clothes, true and you, below and no. We find that snows rhymes with the cloth, true rhymes with you and below rhyme with no. Find more rhyming word. तो और राइमिंग वर्ड्स आपको बताने हैं। Earth, earth, done one, lay away, another over, flat that, faint saint, form warm, wood wood, food wood, same flame.
तो ये थोड़े से साउंड सेम कर रहे हैं। तो अब हम थोड़े से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आ जाएंगे। तो what is a legend, why it is called legend? तो लेजेंड क्या होता है, एक ओल्ड स्टोरी होती है एशियन टाइम्स की। ये रिपीटेड क्वेश्चन है एनसीईआरटी का ही, which may not always be true. और जो पीपल होते हैं वो बताते हैं इस फेमस इवेंट के बारे में या पर्सन के बारे में। A legend often teaches a lesson. ये जो पोम है इसे लेजेंड कहा जाता है क्योंकि ये बताती है एक ओल्ड स्टोरी नॉर्थलैंड की। This is the story of an old greedy woman जो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है सेंट पीटर से, जो उन्हें वुडपेकर में ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, क्योंकि जो लेडी होती है उसके अंदर ग्रीड होता है और पोएट खुद कहते हैं कि वो उसे यकीन नहीं करते, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन ये भी प्रीवियस ईयर ही है, ठीक है। Where does this legend belong to and what kind of country it is, ये किस पे बिलोंग करती है? The legend belongs to the Northland, an area that could refer to anything of extremely cold countries in the earth north polar region such as Greenland, ठीक है, Northland region of Russia, Siberia, ठीक है, और कंट्रीज जैसे कि होगी Denmark, Norway, Sweden, Iceland, Finland, और cold place where days are short और नाइट्स जो होती हैं वो लंबी होती हैं। क्लियर हो गया, ठीक है। Third question and this is the last question of previous year, ठीक है। तो why does the poet say that hours of the day are few? तो पोएट ने ऐसा क्यों कहा था कि जो दिन के आवर्स हैं, घंटे हैं, वो कम हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बोलेंगे in the poem the poet से जो लेजेंड है is is told Northland. तो नॉर्थलैंड एक कोल्ड स्नो कवर्ड रीजन होता है, वो भी नॉर्थ पोल के करीब, और here the days are shorter and the nights are longer, और as a result there are very few hours in a day, और एज अ रिजल्ट बहुत कम आवर्स होते हैं दिन में, ठीक है। तो होप आपको ये जो पोम है वो बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई है। एनसीईआरटी के क्वेश्चन भी आ गए हैं और top most important previous year question भी आ गए हैं। तो चलिए, thank you so much everyone. ध्यान रखिएगा अपना, कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कौन सा नेक्स्ट टॉपिक आपको चाहिए। Bye bye, take care.